नमस्कार हमारी खास पेश्क शाधी अबादी में आपके साथ मैं हूँ श्वेता एस्रपाथी सभी को सतंता दिवस की धेड़ सारी बढ़ाई आजादी के इस जश्न के साथ हम एक और करदम आगे बढ़ गए हैं गर्फ कर रहे हैं हमारे पास सब कुछ है लेकिन फिर भी कई सवाल ऐसे हैं जो सोचने पर मजबूर करते हैं क्या वाकई आजाद देश का हर नागरे का साथ है आज प्रधान मंतरी नरींद्र मोदी ने भी लाल के लिए की प्राचीर सदीश की आदी आबादी को लेकर देश की लोगों से ही कई सवाल किये क्या आजाद देश की नारी को पूरा सम्मान मिल रहा है वो कहीं भी जाने के लिए सुतंत्र है वो अपना जीवन जीने के लिए आजाद है इन सवालों के जवाब आज आजादी के इस जश्न में खास महमानों से ही जानेंगे हम आजादी की सरसटमी सालगिरा मना रहे हैं खुश है उत्साहित है हरोर उमंग है सब एक दूसरे को बढ़ाईया दे रहे हैं लेकिन फिर भी कही न कही ये सवाल आज भी है क्यों आजाद देश की नारी आज भी पूरी तरह आजाद नहीं है गर्व है मुझे, आजाद देश की नारी हुए पर फिर भी आजादी पानी है मुझे देश को आजाद हुए सरसट साल हो गए हम आजाद होने की खुशी हर साल मनाते हैं अर गर्व भी करते हैं उन वीर सब पूतों को याद भी करते हैं जिन्होंने आजादी के लिए अपना सब कुछ नियुचावर कर दिया लेकिन क्या सही माइनों में भारत जैसे लोकतानत्रिक देश में सभी आजाद है अंग्रेश तो भारत छोड़ कर चले गए लेकिन आज क्यों हम अपने ही देश में अपने लोगों के बीच कैद होते जा रहे हैं ये सवाल वक्त ने ही उठाया है त्योंकि आज भी नारी रोडियों से परंपराओं से सामाजिक विसंगतियों से मुक्त नहीं हो पाई है अपनी ही कारा में कैद भारत की नारी आज भी अपने जीवन संगर्शों की लड़ाई लड़ रही है सवियों की गुलामी से उत्पीडिक टतारिक प्रूडियों की श्रंकलाओं में बंदी उसकी आखों ने एक सपना जरूर देखा था जब देश आजाद होगा अपनी धर्ती अपना आकाश अपने सामाजिक दायों में वो भी सम्मालत होगी उसके भी सपनों की उम्मीदों को नए पंख मिलेगे पर उनका ये सपना अभी भी साकार नहीं हो पाया अपने अधूरे सपनों के सचोनी की उम्मीद लिए महिलाएं देश की स्वतंतरता के संघश में भी भागिदार बन जूशती रहे राजनीतिक आजादी अभी व्यक्ती की स्वतंतरता का अधिकार भी मिला परधूरा आज भी महिलाएं जलाई जाती हैं कभी देश के नाम पर तो कभी पुरिश प्रधान सामाजिक प्रतारना का शुकार होका बालिका विवाह की अमानविय प्रता में कितिनी ही नन्ही मासूम बालिकाएं बलिदान हो जाती है आज भी अबोद मासूम नाबालिक बच्चिया दुशकर्म और दुर्वेवार का शिकार होती है भूर हत्याई भी इसी क्रूर गुलाम मानसित्ता का सजी गुधारण है कभी महिलाओं ने सोचा था कि जब उन्हें आजादी मिलेगी उनकी भी आवास सुने जाए वो भी विकास की मुख्यधारा में शामिल होकर अपनी मन्जिल हासिल कर पाएंगी पर आज वो अपने ही देश में सुरक्षित है क्यू नारी आजाद देश में होते हुए भी आजाद नहीं बहुत सारे सवाल है खुश है लेकिन अपने आप में ये सवाल पूछिए क्या ये खुशी पूरी है आदी अबादी की सुरक्षा की अगर बात कर लें तो पिछले कुछ समय से सबसे बड़ा मुद्दा उठा और ये मुद्दा पिएम नरेंद्र मोदी ने भी अपने भाशनों में बखुब उठाया उन्होंने बलात कार की घटनाओं का जिक्री किया और लोगों से कहा बेटी से तो माबाप सैख़़ों सवाल पूछते हैं लेकिन क्या बेटी से भी यही सवाल पूछे चाते हैं मैं उन माताओं और उनके पिताओं से पूछना चाहता हूँ हर माबाप से पूछना चाहता हूँ कि आपके घर में बेटी दस साल की होती है बारा साल की होती है माव और बाप चौकन में रहते हर बाप पूछते हैं कहा जा रही हो कब आओगी पहुंचने के बाद भूल करना बेटी को तो सेंकरो सवाल माबा पूछते है लेकिन क्या कभी माबा आप ने अपने बेटे को पूछने की हिम्मत की है कहा जा रहे हो को जा रहे हो कौन दोस्त है आप भी बलाकार करने वाला किसी के बेटा को है उसके ने जो कोईन को माबाब है क्या माबाब के नाते हमने अपने बेटे को पूछा कि तुम क्या कर रहे हो कहा जा रहे हो अगर हम आप आप करे तो हमने बेटियों पे जितने बंधन डाले है कभी बेटों पर भी डाल करके देखो तो सही, उसे कभी पूछो तो सही 21 सदी है, लेकिन आज भी हमारे देश में लड़के और लड़कियों में भेदभाग किया जाता है प्रधान मंत्री ने अपनी भाशन में लिंग अनुपात का भी मुद्दा उटाया और देश से ढूर हत्या रोखने के अपिल किया क्या कमी सोचा है, आज हमारे देश में सेक्स रेशियों का क्या हाल है एक हजार लड़कों के सामने 940 बेटियां परदा होती है ये समाज मैं संतुलं कौन परदा कर रहा है इश्वर को नहीं कर रहा है मैं उन डॉक्तरों से अनुरोग करना चाहता हूँ आपकी तिज़ोरी भरने के लिए किसी मा के घर में तल रही बेटी को मत मारी मैं माता और दानों का कहता हूँ कि आप बेटे की आश में बेटियों को बली मत चड़ाईगे ये 21 ज़री के मानव का मन कितना कलुशित कलंतित कितना दाग भरा है उसका पदर्शन कर रहा है तो सुरक्षा के साथ साथ सवाल देश में ये भी उठ रहा है कि आखिर सुरक्षा मिल क्यों नहीं पा रही और इसी विशय में सबसे एहम सवाल ये होता है कि आज भी अगर हम देखें तो हमारे देश में गाउं की हम बात कर लिए बहुत सारी जगे ऐसी हैं जहां शौचाले नहीं है और इसी मुद्दे को आज प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने भी उठाया जिसका सबसे ज़्यादा दुष्प्रुभाव महिलाओं पर पड़ता है पियम ने कहा कि 21 सदी में रह रहे हैं और उनके लिए शौचाले भी नहीं बना सकते हैं 21 सदी में हम जी रहे हैं क्या कभी हमारे मन को पीड़ा हुई आज भी हमारी माता और बहनों को खूले में सौच के लिए जाना चाहते हैं दिगली दिए जिमेन क्या हम सब का दाई तो नहीं हैं बेचारी गाउं की मा बहने अंधरे का इंतजार करती हैं जब तक अंधरा नहीं आता हैं वो सौच के लिए नहीं जा पाती हैं उसके शरीर को कितनी प्रिड़ा हो गई होगी कितनी बिमारियों की जड़े उसमसे शुरू होती होगी क्या हमारी मा बहनों के गिज़त के लिए हम कम से कम सौचाले का प्रदन नहीं कर सकते हैं ऐसे ही कुछ सवालों के जवाब आज हम जानेंगे आजादी के इस जश्ट में हमारे साथ खास मेहमानों का पैनल है जिनने ना सिर्फ उचाईयों को छुआ बलकि बता दिया आधी अबादी कितनी ताकतवर है हमारे साथ इस टूडियो में मशूर कठठक निर्ते आंगना और पदमश्री सममान से सम्मानट शोबना नारायान जी है शोबना जी बहुत-بहुत स्वागत है आपका माउन्ट एवरेस टोरेंब्रूस पते करने वाली अरुनुमा सिनहा जी भी है अरुनमा बहुत-बहुत स्वागत है जैफुर से हमारे साथ ग्लासगो कॉमन वेल्ट में देश का नाम रोशन करने वाली शूटिंग में गोल्ड मेडलिस्ट अपूरवी चंदेला भी जुड़ चुकी है बहुत-बहुत स्वागत है आपका पूरवी और इन दोहर से सिंगर है हमारे साथ प्रीति एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हो शूबना जी पहला सवाल मैं आपसे करना चाहती हूँ हम बहुत खुश हैं एक कदम आगे हम बढ़ गए हैं आजाद देश में हम एक तरह से कहें कि तो सास ले पा रहे हैं लेकिन अभी भी आपको लगता है कि वो मंजिल जो हमें पानी थी वो हम पूरी तरह पा चुके हैं जी नी मैं तो यह नहीं कहूंगी कि हम लोग मंजिल पूरी तरह पा चुके हैं अगर पाच चुके होते तो आज हम ये सवाल करते ही नहीं बहुत तरक्य हुई है आजादी मिलने के बाद लेकिन बहुत दूर जाना भी है और इसमें मैं कहूंगे कि हम जितने भी लोग हैं मर्द हों महिलाएं हों सबकों साथ साथ काम करना है और उत्तरदाई तो शायद महिलाओं का बहुत ज़ादा है मैं महिला हूँ और इसलिए मैं कह रही हूँ कि शायद हम लोग का उत्तरदाई तो उत्मा ही बनता है जितने हमारे मर्द लोगे हैं क्योंकि घर में, घर से ही जो एक मांसिक्ता, एक प्रविती है वो घर के ही माहौल से पहला शिक्षा आरंब होता है और वो शायद हम कहें नहीं मा कहें नहीं कुछ लेकिन उनके हाव भाव उनके आचार विचार जो है वो कहीं न कहीं वाइब्रेशन्स दे देती है और बच्चा उसको तुरंट पकड़ लेता है सभी लोग अपने उपर जो नेतिकता है और हमारे आचरन है हमारा किस तरह का व्यवहार है किस तरह की सोच है वो उस पर हमें पहले अपने अंदर जाकना चाहिए और उस पर सही रास्ते पर होना चाहिए तब ही वो बच्चों पर वो कहीं न कहीं असर पड़ता है बिल्कुल शोवनाजी, बहुत अच्छी बात आपने कहिए, ये कहें कि पहली जो पाटशाला होती, वो घर ही होती है, इसलिए कहा जाता है, वहाँ पही जो न्यू मजबूत हो गई, तो वो बहुत कारगर साबित होती है, आरुनिमा मैं सवाल ये आप से करना चाहते हूं, आ आपको वो हिम्मत और वो होसला मिल पाया, ये तो सही है कि शायद जब पूरी तरीके से ये लग रहा था कि जिन्दगी खतम हो चुके, अगर उस समय हमारे साथ पूरे, पुरा हमारा जो साथ मिलना चाहिए था लोगों से, अगर उस तरीके से साथ मिलता, तो शायद जो हम ये अगर दो साल बात किया, उसी चीज़ को और पहले कुछ और अच्छे तरीके से कर पाते, तो थोड़ा कहीं न कहीं ये चीज़ में तो जरूर होती है कि अदमी परेशान हो जाता है और ना साथ मिलने की वज़ा से, लेकिन अगर बात करें महिना की और ये उसके इंदर इतना बरदास करने की च्छमता होती है और उसके अंदर इतना कुछ कर गुजरने की च्छमता होती है कि अगर उसको अगर वो अपने पर आ जाए तो दुनिया का कोई भी काम कर सकती है, उसको कोई फिर रोक ने सकता, लेकिन अगर सब का साथ मिले तो कहीं और भी आली वो बिल्कुल सब कर साथ बहुत जरूरी है और एक तरह से कहें तो मुश्किल दौर में जब संगाश होता है तो उसमें अगर साथ मिले तो अपने आप में हिम्मत मिलती है आप पूरवा चंदेला हमारे साथ है आप पूरवा इक बात बताईए आप ग्लासगो कॉमनवेल गेम्स में शूटिंग में गोल्ड मेडल जीत के आई देश ने गर्प किया बहुत खुशी हुई है आपको भी लेकिन आपको यह लगता है जब इस मंजिल को आप पा रही थी ठीक हम कहते हैं कि लड़कियों ने देश का मान बढ़ाया है प्रधान मंत्री नरींद्र मोदी ने भी जो जिक्र किया है कि किस तरीके से उन्होंने अपनी खुशी जिताई है कि आप लोगों ने देश का मान बढ़ा है पहले वो बात में सुनती फिर आप से सवाल लेती हूँ अभी राष्ट मंडल के खेल हुई है भारत के खुलाडियों ने भारत को गवरव दिलाया है तरीप उन्होंतर जितने चौसर जितने चौसर जितने हमारे खुलाडी मडल लेक्या है लेकिन उसमें 29 बेटियां है गर्व करें और ताली बजाईए उन बेटियों के लिए अपूर्वी ये बताईए जब आप जीती और अभी आपने सुना भी जब जिस तरह से आप लोगों की प्रशंसा की गई ये कहा कि बेटियों ने मान बढ़ाया है तालिया बजाईए इनके लिए उस वक्त कितना गर्व का एसास हुआ बहुत ज़्यादा गर्व का एसास हुआ ठीकि जो हम हमेनद करते हैं उसकी अगर बढ़ाई हो रही है और प्रसंता मिल रही है तो बहुत खुशी की बात है और मैं चाहती हूँ कि और भी लड़किया हमें देख्या आगे हैं बिल्कुल आप याने कि यह कह रही हैं कि नहीं हिम्मत है आप भी आगे आईए एक मिसाल काई हम आपने जरूर की है पूर भी आउंगे आपके पास प्रिती हैं हमारे साथ प्रिती आप बहुत छोटी हैं यह बताए आजादी कि इस ज़श्न को आप मना कैसे रही हैं आज बाद हाओ में बिल्कुल आपके एक केश इसनाना चाहोंगी जी वंदी मातरम वंदी मातरम शुजलम शुफलम मलय जशितलम शश्य शामलम मातरम वंदी मातरम शब्द कोटी कंठा कल कल निनाद कर ले रिशब्द कोटी बुजेंद्र देगर कर वाले शब्द कोटी कंठा कल कल निनाद कर ले रिशब्द कोटी बुजेंद्र देगर कर वाले अभुला कनु माति बोले बहु वल धर्णिम् नमामितर्णिम् विपुदल वर्णिम् मातरं वंदी मातरं मात्र विपुदल वंदी मातरं मातुं वंदी मातरा क्यों वर्णिम् राजु क्रल्ट व्याद्खुदल व्याद्खु आधी आबादी में आज हम खास तोर पे बात कर रहे हैं कि आजाद देश में किस तरीके से क्या पूरी तरह से आजाद है आज की नारी आधी आबादी को आगे बढ़ाने की बात होती है एक तरह से होसले की बात होती है लेकिन फिर भी कुछ सवाल क्यों अब भी बरकरार है और वो लगातार ये बात और दर्शाते हैं कि क्या सही माइनों में ये आजादी आधी आजादी की पूरी आजादी है खास मैमान हमारे साथ है शोवना नरायन जी हमारे साथ बनी हुई है आप मशूर कथक नित्यांगिना है और पदमिश्री सम्मान से सम्मानित है और साथ में माउंट एवरेस्ट और एम्ब्रूस फते करने वाली अरुनिमा सिना है जैपूर से ग्लासगो कॉमन वेल्ड गेंस म देश को शूटिंग में गोल्ड मेडल दिलाने वाली अपूर भी चंदेला है और इन दौर से सिंगर प्रीती है शोवना जी मैं थोगा ये जानना चाहूंगी क्योंकि कि कथक यानि किसी का नाम याद आता है तो शोवना नरायन आजादी के इस जश्न को अगर हम भाव भं शूट रही है एक है कि हम उस पर सोच रहे हैं एक इन्ट्रिस्पेक्शन है कि क्या हम सच मुझ आजाद है क्या हम अपने अंदर के जंजीरों से में हम अभी जखड़े हुए हैं कि उससे छुटकारा पा चुके हैं वो एक उस और वो संगीत छुटकारा पाने के जो जंजी जो हमें अंदर जको रही है उस से चुटकारा पारना वो संगीत तो हमारे वो शक्ति हमारे अंदर है और अगर उस शक्ति को हम निकालते हैं तो जीवन संगीत में हो जाती है खुश्नमा हो जाती है और हम फिर वैसे ही वो आखों में आशाए लेकर के हम आगे बढ़ सकते हैं बहुत खूब शोछवना जी बहुत खूब वाकई एक तरीके से ये कहें कि जो चीज हम जीते हैं वो हमारे पूरे तरीसे कहें तो आभा मंडल में हमारे पूरे व्यक कितों में दिखता है लेकिंशोवना जी यहां शायद बहुत कम दर्शकों कोई चीजे पता होंगी कि आप जिस मन्जिल पर पहुँची, जिस मुकाम पर पहुँची वो इतना असान नहीं था किस तरीकी चुनाओतियां थी बहुत सारी चुनाओतियां थी क्योंकि वैसे तो मैं पोस्ट आजादी की जन्री गई हूँ लेकिन फिर भी उस जमाने में अगर किसी ने कहा कि हम क्लासिकल डांसर बनना चाहते तो समाज वो डांस को बहुत अच्छी तरह नहीं देखते थे तो जाहर है कि समाज में बहुत लोग आलोचक थे कि लड़की को नहीं करना चाहिए लेकिन घर से शक्ती मिली और अपने अंदरूनी भी शक्ती थे दोनों ही था और उससे आगे बढ़े तो अगर आप अपने आप कोई भी प्रोफेशन मां हमेशा कहती थी कि कोई भी प्रोफेशन गलत नहीं है आप किस तरह से उस प्रोफेशन को आपकी डिगणिटी आपका काम आपकी चरिया जो है उस प्रोफेशन को डिगणिटी देगी या नहीं देगी तो वो अपने और वो सच्चाई के साथ गहराई के साथ और वही शायद जीवन में एक रहा और जब मेरे पिता जी का भी दिहान तेक ट्राजिक ट्रेन आक्सिडेंट में हुआ तो शायद वही थी वो घर में जो एक जो अंध कहे हुए एक वो शिक्छा मिली थी वो शक्ती थ थी हम दोनों बेहनों में कि मैं खुद उनकी लाश को लेकर आई पोस्ट मॉटम कराया और अगनी दिया और ये मैं आज की बात में कर रही हूं 1977 की बात कर रही हूं तो फिर ये बाते आपने महौल तो है ही है लेकिन घर में है अभी आपने भूच हत्या की चर्चा कर रही थी मैं उसमें कहना चाहते हूं कि शायद उसमें आज भी भागीदार हम महिलाएं हैं और मैंने एक बहुत साल पेले किया था कारेकरम जिसमें एक भूग पुकार रही है मा मुझको भी तो जीने दो मीठा करवा जैसा भी हो जीवन रस तो पीने दो मा मुझको भी तो जीने दो मा मुझको भी तो जीने दो बहुत खुब वाकर ये कहें तो जो एक एक एहसास होता है इन बातों का वो महिलाएं भी बखुबी और बहुत अच्छी तरीके से बता सकती है शोवन जी जिस तरीके से हमें तमाम चीजों को बता भी रही है उनका खुद का भी एक अपना अनुभव रहा है संगहश का कैसे उन्होंने उस दोर में अपने आग को आगे बढ़ाया जैसा उन्होंने खुद कहा जाता था कहा बेटी इस जगे पर जा रही है लेकिन आज सबकून पर नाज है लेकिन ऐसा क्यों होता है जब कुछ करने के लिए हिम्मत बढ़ती है तो उसके पेचे पहले आलोचनाई शुरू हो जाती है अरुनुमा जी के साथ भी कुछ ऐसा ही वह उनसे ही हम जानेंगे कैसे अपनी हिम्मत को उन्होंने बनाए रखा आधी अब आधी में आज हम तमाम विश्यों पर बात कर रहे हैं खास मैं मानो का पैनल हमारे साथ है इस वक्त अरुनुमा सिना मैं आप से सवाल करना चाहते हूं जिसे ऐसे भी शोवना नरायन ने भी बताया कि एक चालेंज था वो समय में आगे आएं जब ये कहा जाता था कि कैसे आरे आप इस फिल्ड में जा रहे हैं या इस प्रोफिशन को चुन रहे हैं लड़की हैं कैसे आप मुकाम हासिल करेंगे अरे निमा क्या ऐसा आपके साथ भी कुछ रहा बिल्कुल अभी जैसे सोधना जी ने कहा सेम जिसी थरीके से मेरे सब्सक्राइब की मौन्टिनिंग ऐसा गेम है जो एक जाना से ज़्यादा देखा गया है कि वो मेंस का मेली करते हैं उसमें और दूसरी चीज़ ये था कि एक तो लड़की दूसरे एक छोटी से डिस्टिक जहां पे लोगों को ट्रैक सूट पहनना भी लोगों को गवारा नहीं होता था और ल kole ये था कि मेरा परिवार ही मेरा बैक बोन था परिवार में हमेसा मेरा साथ दिया लड़कियां बाहर निकलती नहीं थी खेलने के लिए और हम अपने भाई के साथ में प्रक्टिस कर देते बौयच के साथ मैं नहीं जितनी बार ट्राइल दे exploited हैं बौयच के साथ में ट्राइल कर देते क्योंकि इतना चोटा सा डिस्टिक्ट वहाँ पर जब निकलते थे तो अजीब बहुत तरीकी के कामेंट्स ये वो दुन्यामर के चीज़े आती थे हमेशा मेरी माने मुझे यही बोला कि जिन्दवी में आगे तुमको बढ़ना है लोगों को क्या लोग तो वही पर बोल के चुप रहा जाएंगे तुम ही आगे बढ़ना है और कल को यही लोग आके तुम 세 पूछेंगे, जब तुम आगे बढ़ चुकी हो, यही लोग तुम से आके पूछेंगे कि हमें बताओ हम अपनी बेटीको कैसे आगे बढ़ाएं और वाकी में जब ँगेम करती थी भौल्लीवाल तब भी यही था बाद में जब पैर कटने के बाद मौंटिन के बारे में सुचा तो हर कोई यही बात बोलता कि क्या है फागल हो गई हो मौनटिनि करने के लिए पैर हो ना बहुत जरूरी होना और कुछ-कुछ लोग तो यहां मुठ बोलते ने कि लंगली क्या उसकी शादी हरं हो उसकी शादी करो चुप्छापा करके केनारे करो और छोड़े उसको PA साथ में तुम भी हार चड़ने की बात कि उसको ले के साथ में बैटे हो कब्भी यह था कि हमारा परिवार में कभी किसी की बात नहीं माने सिर्फ जैसा हम अगर आगे बढ़ रहे तो वो पूरी तरके से हमारे साथ थे और कुछ-कुछ लोग तो यहां तक हम बताएं कि हमारे घर में आना बंद कर दिया था उनने जब मांटेनिंग कर रहे थे ट्रेनिंग के दौरान में आना बंद कर दिया था उस समय कि क्या है पागल हो गए पुरा परिवार लेकिन बाद में हम लोगों यह था हम लोगों का होसला हमारा कुछ मेरा मेरा परिवार का भाई जी का सबका इतना जबरदास होसला था सबको यह बात पता था और यह चीज़ खुद पर सबसे ज़्यादा मुझे अपनी ट्रेनिंग पे अपनी एक्किवमेंट्स पे और उपर वाले पे भरोसा था खुद पे भरोसा था कि एक दिन ऐसा आएगा जब यह लोग आज इस तरीकी की आलोचना कर रहे है एक दिन ऐसा आएगा यह लोग ऐसा मजबूर हो जाएंगे आके कहने पे सामने कि नहीं रोणिमा तुम्हें वो बात थी कि तुमने कर दिखाया तो लोगों के आलोचनाओं से कभी नहीं घवराना चाहिए दूसरी चीज़ कि यह हम पर डिपैंड करता है कि हम उस आलोचनाओं को किस वे में लेते हैं वो तो हमारे प्रति निगेटिव बोली रहा हमको सोचना है कि वो निगेटिव बोल रहा है हम उसको चैलेंज मिलेते हैं कल उसको मजबूर कर देते हैं कि ऐसा करके अपने कामों से ऐसा करके एक बार उसको मजबूर कर दें कि आको हमारे सामने बोलेगा कि नहीं तुम्हें वो बात थी तो ने कर दिखाया और उन्हा लाच्वाँ से कभी घवराना जाए जैसा कि कभी नहीं घवराए हम लोगों ने कभी नहीं घवराए हैं आज जब आप जब आप सम्मिट करके आपने इंडिया वापस आये थे तो हमने कभी खुद में सोचा था कि इतने लोग आएंगे जिसको कुछ कुछ ऐसे लोग भी हैं जिनको माउंट एविस के बारे में पता भी नहीं था लेकिन वो लोग भी यह चीजें जिब सुन सुन के लोगों से सुन के जब वो लोग आए तो फिर वो लोग आज के बेट में जो लड़के अपने घर से बाहर तक नहीं निकलती थी उनके पिता जी हमारे घर में आते हैं बेटे हमें भी कुछ बताये हैं कि हम भी अपनी बेटी को कुछ ना कर रहे हैं कुछ-कुछ लोग किसी का पैर, कुछ-कुछ पॉब्लम्स अगर होने के बाद भी दिसेबल्ट है उनके माता पिता वो बच्चे खुद आ रहे हैं और आज बोल रहे हैं कि हमको भी कुछ रास्ता दीजी और हम भी कुछ करें तो ये सिर्फ एक सोच बदलने की देरी ते जो एक जो ब्रेक था हमारे डिस्टी की बात कर या फिर हमारे जो एक ब्रेक था तो उस ब्रेक को जिस दिन टूर जाता अपने आप फिर लोग आपके साथ आ जाते हैं पूरा मामला यहां पूरी हरे चीज़ अगर टिकती है कहीं आपके तो वो आती है सोच पर लेकिन ये सोच आखिर कैसे बदलेगी यूगि ये तो हबार कहा जा रहा है कि आगे हो रहे हैं बहुत सारी चीज़े हमारे पास समझने के लिए देखने के लिए लेकिन क्यों उस बात का एहसास होने में इतना वक्त लगता है अरुनिमा आपके पास दुबारा लौटूंगी प्रीती हमारे साथ है प्रीती एक बात मुझे बताईए आपने यहां पर बहुत सारी बाते सुनी होंगी शोवना नरायन भी बता रही है हमें बहुत सारी चीज़े है अरुनिमा भी अपने बारे में बहुत सारी बाते हमें बता रही है बेटियों पर ही अगर आज आज़ादी के इस दिन कुछ गुनूना ना चाहे हाँ बिल्कुल जैसा हमारा देश है यहां हर कदम कदम पर धरती बदले रंग तो हमारे देश में हम कितनी सारी चीज़े देखते हैं पंजाब में जाते हैं वहां कुछ अलग है एनपी में कुछ अलग है बहरास्ट में कुछ अलग है तो वैसा ही मैं गीत गाना चाहते हूं जुसने पूरे देश का जो रंद दिखाई दे मैं गुल्गुनाना चाहूंगी उस गीत को बिल्कुर यहां हर कदम कदम पे धरती बदले रंग यहां की बोली में रंग बोली सात रंग धानी बगडी पहने मौसम है नीली चादर ताने अंबर है ददी सु नहरी हरा समंदर है यह सजीला देश रंगीला रंगीला देश मेरा रंगीला यहां हर कदम कदम पे धरती बदले रंग सिंदूरी गालों वाला सूरज जो करे ठिठोली बर फीले खेतों को ढख दे जूनर पीली पेली यादो में रंग बातों में रंग चम चम कीला देश रंगीला रंगीला देश मेरा रंगीला वो एक तरह से कहें तो मन को छूती भी है और अपने आप यह कहें कि आथ के साथ गुन गुनाने का मन भी कर रहा है शोवना जी छोटी है प्रीती लेकिन अपने एक प्रतिभा से वो जरूर अपना नाम बना रही है इनकी विशे में भी आपसे बात करूँगी पूर्वी हमारे साथ है पूर्वी एक बात मुझे बताईए कि जब आपने सोचा कि शूटिंग में आना है आपको और इस तरीके से आपको पार्ट स्पेट भी करना है अपने आपको तैयार भी करना है कितना सपोर्ट आपको सुसाइटी का मिला जी मैं जी सुसाइटी से आती हूँ वहां इतना मानते नहीं है कि लड़कियों को बढ़ावा दें या फिर इतना जैसे शूटिंग जैसे गेम में डाले क्योंकि हमेशा समझते हैं कि आदमियों का गेम है पर मेरे परिवार से मुझे बहुत सपोर्ट मिला था मेरे माता पेता ने हमेशा मुझे इंकारेज किया कि आगे बढ़ू मैं और उसी से मैं आगे बढ़ी हूँ आज जो दर्शक देख रहे होंगे उनको भी यही कहना चाहती हूँ कि अपने बच्चों को हमेशा आगे बढ़ाए और पूरा सपोर्ट दे उने बहुत जरूरी है बिल्कुल शोगनाजी एक बात मुझे बताईए कि हम बेटियों पर जब बात करते हैं इतनी सारी चीज़ें देखने को मिलती है कि लगता है कि नहीं किस माईनों पीछे हैं लेकिन अगर हम फिर भी देखें तो कन्या ब्रूर हत्या जैसे मामले हमारे देश में ही है सबसे ज़्यादा कंडिशन इतनी वर्स चोचुकी है कि अगर आकड़ों की बात करें 2011 की जो आकड़े थे वो 1000 लड़कों पर 927 थे हमारे शूटर जो मेडलिस्ट हैं हमारी माउंटेनियर और हमारी जो एक और महमान हैं जो बहुत अच्छा गाती हैं सभी को मैं बहुत बहुत बढ़ाई देना चाहती हूँ और मुझे उमीद है कि इन लोग जो हमें बहुत हमारे देश का नाम और भी जादा रॉर्शन करेंगे अब आई भ्रू हत्या की बात इसमें जैसे कि मैंने थोड़ी देर पहले कहा कि इसमें बहुत ही शर्णाथ चीज़ है कि आज जो है हमारी जो आख्रें हैं इतनी लॉप साइडिड हो रही है और इसमें इडूकेटेड हो ये सपनी है कि इलिटरेट और इन इडूकेटेड ह हमारे यहां जो है अच्छे संपन परिवार के लोग भी इसके यह कहीं ना कहीं देखा जाता है उनके परिवारों में और ये एक सोच की बात है और हमें जो है ओरतों को इस पर ध्यान देना चाहिए कि वही माँ को ही सास है वही बहू है वही बेटी है अकर वो इस तरह से ब्रूहत्याद करती जाएंगी तो कल समाज में इतना अंसंतुलन हो जाएगा कि हम आगे समाज कैसे बढ़ेगा और फिर जब हम इंपॉर्ट कर रहे हैं लड़कियां सिर्फ एक अचर्ल चीज इसके लिये भी तो फिर वो एक अलक किसं की एक और प्रॉबलम हम क्रिएट कर रहे हैं सामाज एक प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं क्योंकि हम उनको चाइल्ड बेरिंग मशीन की तरह देख रहे हैं और एक नौकरानी की तरह देख रहे हैं तो ये शायद सबसे पहले हमें अपने अंदर जाग करके देखना चाहिए और हम औरतों को औरतों को एक मजबूती के है मिट जाता है लेकिन औरत में इतना शक्ति है कि वो अकेले ही घर को सम्हाल सकती है जब उनमें इतनी शक्ति है तो कहा गई ये मानसिक प्रबलता तो ये हमें देखना है क्योंकि उन्हीं क्या आचरन जो है घर में जो छोटे लड़के पैदा पल रहे हैं उन पर वो एक कह एक अलग ग्रूप ले लेता है तो बहुत ही एक विशिस सर्कल है जिसमें हम सब भागीदार है और हमें रेकिगनाईज करना चाहिए अपने आप से एक ऑनिस्टिक के साथ हमें रेकिगनाईज करना चाहिए कि हम नारी भी इसमें उतना ही भागीदार है जितना समाज में औ तो आप एक काम्याबी के मुकाम तक पहुँचा रहे हैं, मौका जिनको मिलता है वो, लेकिन आपको नहीं लगता कि अपने साथ हमें बाकी ऐसे लोगों को भी जोड़ने की कोशिश करनी चाहिए, खास तोर पे उन महिलाओं या लड़कियों को जो हमारी तरह कोशिश करना च मैं चाहती हूं कि जितने लोग मेर को देखके आगे बढ़ पाएं, उससे मुझे बहुत खुशी होएगी, मैं ज्यादा इंटिव्यूज वगरा भी इसलिए देती हूं ताकि और बढ़ावा दे पाऊं लड़कियों को, और यही है कि बस आगे बढ़े हो भी, और सुसाइ अरुनिमा, एक बात मुझे बढ़ाई है कि यह एक बहुत महत्वपूर्ण विशे है कि अगर आदी अबादी को खुद सशक्त तो हो रही है, लेकिन अगर पूरी तरीके से यह कहें कि कहीं भी कोई भी अदूरापन ना रह जाए, इसके लिए आदी अबादी को ही अब जि देखें, जो बीत गया, उस पे रोना लेके बैठने से कुछ होने वाला नहीं है, हमें आज का यूर वर्ग पर पूरे पकड़ बनानी है, हम जो यूर आज जो हमारे साथ यहां प्रोग्राम में है, या फिर जो आज हमें देख रहे हैं, यही हमारे आने वाले, हमी सब आने वाले फिऊचर है, जो भी भूर हत्या हैं, जो पत चाहिए अनने जुकेटर के कारण हो रहे थी या फिर पैसे की वज़ा से, या फिर किसी भी चीज की वज़ा से जो भी हो रहे थी, वो तो बीत चुका है, लेकिन बात करें, अगर आज की सबसे ज़्यादा जरूरी है कि आज का यूअ वर्क बदल जाएं क्योंकि आने वाला फ्योचर वही है। तो सबसे जरूरी है अपने अप्दल में हम युवा वर्ग क्योंकि अगर देखे हमारे युवा से ही पुरा देश है आने वाला के चाहिए और आज युवा ही हमारे साथ जुगे हैं जिस तरीके से ये देखें तो अपनी बातें आप रख रहे हैं उसे यही एसास होता है कि नहीं ऐसा नहीं है कि कोशिश है नहीं है खुद को तो बढ़ाने के कोशिश है बस जरूरी है कि साथ और मिल जाए प्रीती इसी कोशिश के साथ विवाओं को लेकर अगर आज कोई गीत सुनाना चाहें बिल्कुल मैं बेटीयों के लिए गीत सुनाना चाहूंगी बड़े उन्हेमीं के नियूंत की बात है कि हमारे देश में बैटियों के साथ ऐसा हो रहा है सबसे पहले ग्रामें घंड जो है अगे आने की जरुवत है उन्हें शिक्षित करने की जरुवत है तब ही हमारा देश औगे आएग कि ओसकी बूंद की तरह होती है बेटियां इस पर शगर खुर्दुरा हो तो रोती है बेटियां बेटे तो करते हैं एक ही कुल को रोशन मगर दो-दो कुलों को रोशन करती है यह बेटियां दो-दो कुलों को रोशन करती है यह बेटियां तो इस जो दो-तीन जो शब्द हैं अगर इसमें सभी समझ जाएं जो देश में जो हो रहा है तो हम काफी अच्छा कर सकते हैं क्योंकि हमें सिखाने वाले जो हैं वो हमें एक मार्क दर्शन तो देते ही है साथ में उसके चलना भी आना चाहिए अच्छी बातों पर देखते हैं कि स्कूल्स में कॉलेज में आपके तो हमें उसको फॉलो करना जरूरी है सिर्फ बच्चों को जो जो कहीं रह गए पीछे उनको आगे लाकर उनकुर उनको सिखाना चाहिए हमें और मैं तो बहुत छोटी में तो मैं देश का भविश्य है आदी आब आदी में आज में बात कर रहे हैं कि आदी आब आदी को इस तरीके से तमाम चीजों से बंदिशों से परंपराओं से और एक तरह से कहें कि वो उन तमाम चीजों से आजादी मिल पाएगी जिन चीजों पे आज भी वो जकडी हुई मैसूस करती हैं लगत लगतार अपराओं बरता चला जा रहा है अगर कुछ नया करने की सोचते हैं तो उसमें भी कई बातें सामने निकल कर आते हैं कि ये कैसे हो पाएगा क्या अगर इन सवालों को ही देखें तो ये नहीं कह सकते कि क्या वो पूरी चीजे हो चुकी हैं आजादी की जो सही माइने है पूरी तरीके से वो आधी अबादी के लिए हो चुकी है शोवना नरायन जी है इन से मैं समझना चाहूंगी शोवना जी बात ही मुझे बताईए आप बहुत सारे लोगों को बहुत सारे बच्चें को ट्रेन भी करती होंगी और वो आपके पास आके बहुत सारी चीज़ों सीखती भी होंगी क्या आपको ऐसे लगता है कि वो खुद तो आगे आना चाहती है लेकिन कहीं न कहीं वो मुश्किल है कि आने की मंचा है लेकिन कैसे आगे आे वो नहीं तरह हो पाता जी बिलकुल वो रास्ता तो उन्हें खुद ढूनना पड़ता है हर एक व्यक्ति को हम लोग सभी लोग सभी को अपना रास्ता ढूनना पड़ता है लेकिन उसके साथ साथ अपने उपर एक confidence होनी चाहिए और एक एकागरता चित होनी चाहिए कि हम इस रास्ते पें और और शॉटकस ना लेना चाहिए ठीकलर अगर शॉटककस लिया तो वो बुलबुले कि हस्ती अपनी हबाब की से यह नुमाईश सराव के पृर जो पूरी नुमाईश वो सराव है वो मिराज हो जाती है तो वो shortcutts ना लें और वो गहराई में जो आनन्द आता है और उस महनत और पसीने में जो आनन्द आता है उस आनन्द का कोई जोड नहीं है तो ये लड़कियों से मैं हमेशा कहते हैं और हमेशा कहते हूं कि तुम अपना choose करो जो भी करो अपने पूरे दिल के साथ करो और गहर मतलब हाँ सभी लोग materialistically gains चाहते हैं बढ़ना चाहते हैं लेकिन उसके साथ sensitivity ना छोड़े वो एक दूसरे के लिए सद्भार ना छोड़े आपने इता कुन अपने से दूर करें जी बिल्टे आरुनी मा आज का खास दिन है क्या message आप देना चाहेंगी आप अपनी जैसी बहु लोग जो हाथ में जहंडा अपने तिरंगा ले लेने से celebrate करना ही नहीं होता आज की दिन हर आदमी एक निश्चय ले अपने आप में कि क्योंकि आपका देश है एक निश्चय लीजिए आप सभी लोग कि आपके आसपा जैसे एक क्या करते हम चोकलेट्स खाते हैं रैपर व अपूर्वी पी अपूर्वी क्या मेसेज आप देना चाहेंगी मैं यही मेसेज देना चाहूंगी कि लाइफ में डिस्प्लिन बनाके चलें और अन्य नागरों की help करें और जैसा कि यह कह रहे हैं अभी कि सपाई रखें पूरे देश की क्योंकि हमारा ही देश है और मैं यही कहना चाहूंगी कि एक ड्रीम हर बच्चे में होता है वो पकड़के चलें और जो भी महनत हो उसको हासिल करने में वो हासिल करें क्योंकि जैसे मैं भी वहां Commonwealth में थी और जहनडा उपर जाते वे देखा वो जो feeling थी जब National Anthem बज़ रहा था और रोंगटे खड़े हो गये थे वैसी feeling अगर सब को एक बार experience करनी है चाहिए प्रिती, मैं आप एक तरीके से ये कहूं कि हमारे साथ शोवना जी है तमाम तरीकी हमने भाव भंगमाई समझी लेकिन जाते जाते एक मधूर गीत के साथ शोवना जी की कुछ और कलाओं को भी हम समझने के कुछिश करते हैं हाला कि वक्त बहुत कम है जानने के लिए बहु को राओं देखना चाहिए जरूर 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 जी बल्कुल कुहु कुहु बोले को यलिया कुंज कुंज में भारे डुले कुहु कुहु बोले को यलिया सज सिंगार रितुआई बसंते जैसे नार कोई हो रसे बनते डाली डाली कलियों कोते तली आचों में फूल फूल पंखड़िया घुले अमरित घुले कुहु कुहु बोले को यलिया अमरित बहुत खूब बहुत खूब शूबना जी और बहुत खूब प्रीति यह कहें कि वाकाई आज़ादी के इस जैश्न में आज इस तरीके से यह गीत हुआ और जो एक हमें देखने को मिला कला का एक बहुत बहतरी नुधार है शोवनाजी के जरीए उसमें और भी जादा उत्सा को बढ़ा दिया आप सभी खास मैमानों का इस खास कारक्रम में अपनी बात रखने के लिए और इस दिन को और खास बनाने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद तो आदी आब आदी में कई सवाल हमने उठाए हैं सवाल यही है कि क्या आजाद भारत की नारी पूरी तरहा आजाद है उम्मीद यही करते है अब अगली बार जब आएंगे तो यह कहेंगे हाँ पूरी तरहा से आजाद है आज के लिए इतना ही मुझे दीजे जाज़त नमस्कार